आजकल बहुत सारे टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स आ गए हैं जिसकी हम बात कर रहे हैं। आजकल गुरुओं की कम बात होती है, Idols की बात होती है, Godfathers की बात होती है। क्या ये सिनोनिमस है या नहीं है?
नहीं, <clears throat> इस समय जो शिक्षा व्यवस्था है वो जब इस देश में लागू की गई थी तो उसका एक उद्देश्य ये भी था कि जो परंपरागत शिक्षा व्यवस्थाएं चल रही हैं उनको समाप्त किया जाए। उस समय के शासकों की आवश्यकता थी और अपने उद्देश्यों के लिए उन्होंने ऐसा किया था। लेकिन Guru Shishya परंपरा का जो मूल तत्व है वो तब तक बना रहेगा जब तक मनुष्य में सीखने की बात रहेगी और एक पीढ़ी दूसरी पीढ़ी को सिखाती रहेगी। उसके मूल तत्व आज भी विद्यमान है, उन्हें कोई हटा नहीं सकता, कहीं भी नहीं हटा सकता, उसका स्वरूप बदल गया है। आपने तकनीकी इंस्टीट्यूशंस की बात की, लेकिन उसके पहले ये देखिए, आज भी इस देश में जो अध्यापकों की कर्मठता है, कठिन परिस्थितियों में कार्य करते रहने की है, सामाजिक उत्तरदायित्व लेने की है, ऐसे अध्यापकों की संख्या कम हो रही है, ये मैं मानता हूँ। आज से पचास साल पहले ये संख्या बहुत बड़ी थी, आज कम हुई है, लेकिन ये है अभी भी और बनी रहेगी।
लेकिन जैसे एक एक जो महत्व था ना Rajput जी की, एक एक Guru पहले जब चूज किया जाता था, शोभना जी बता पाएंगे, एक Guru जब आप किसी को मान लेते थे उसके बाद आप अपना Guru नहीं चेंज करते थे, एक भगवान का दर्जा Guru को दिया जाता था।
हाँ,
आपको लगता है ये थोड़ा और रिवाइव होना चाहिए?
नहीं, लेकिन दू-, इसमें दूसरी बात भी, अब हमें जो चीज़ें सीखनी है ना उनका स्वरूप बदल गया है।
हम्म, हम्म,
पहले जो हम सीखते थे गुरुकुल में जो बच्चे जाते थे वह सबसे पहले कौशल सीखते थे, स्किल्स। आज भी एजुकेशन में जहाँ स्किल्स हैं वो देश आगे बढ़ गए। नाइन्टी परसेंट बच्चे युवा जो हैं सत्रह साल के अठारह साल के पहले कोरिया में कोई न कोई स्किल जानते हैं।
हम्म, हम्म,
हमारे Guru Shishya परंपरा में सबसे पहले स्किल्स आती थी, फिर विद्याध्ययन आता था, फिर ज्ञान की बात आती थी।
हम्म,
तो ये चीज़ अपनी जगह दोबारा रिवाइव हो रही है। आपने रिवाइवल की बात की, ये अपनी जगह पर फिर से आ रही है।
जी। हाँ।
लेकिन एक Guru से काम चलता हो ऐसा नहीं। हाँ, एक को हर व्यक्ति, किसी युवा से आप पूछिए कि आप किसको श्रेष्ठ मानते हैं, तो एक न एक व्यक्ति श्रेष्ठ उसके जीवन में अवश्य होता है।
हम्म,
और मैं जब अध्यापक के नाते बात करता था तो मैं कहता था जीवन में एक व्यक्ति ऐसा जरूर मानो, जब तुम किसी क-, कठिन परिस्थिति में हो, जब तुम्हें कोई निर्णय लेने में कठिनाई हो, रास्ता न दिखाई दे रहा हो, तब तुम्हारा ध्यान उसकी तरफ जाए जिसके प्रति पूर्ण सम्मान हो, श्रद्धा हो।
जी।
और ये चीज़ मैं समझता हूँ आगे भी बनी रहे।